नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel S S study में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जंतुओं के वैज्ञानिक नामों से रिलेटेड क्वेश्चनों को कवर करेंगे। दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और इनमें से काफ़ी क्वेश्चन पिछली कई एग्जामों में पूछे जा चुके हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, जीवों की द्विनाम पद्धति को किसने प्रचलित किया? तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए रॉबर्ट हुक ने, ऑप्शन बी कैरोलस लीनियस ने, ऑप्शन सी डेविड सिले ने, ऑप्शन डी डी डुबे ने। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों, अगर आपने चुना ऑप्शन बी कैरोलस लीनियस, तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। जीवों की द्विनाम पद्धति को कैरोलस लीनियस ने प्रचलित किया था। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोर का वैज्ञानिक नाम है। मोर का वैज्ञानिक नाम है। ऑप्शन ए है Capra aegagrus hircus, option B Pavo cristatus, option C Equus caballus, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, मोर का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो दोस्तों, अगर आपने चुना ऑप्शन बी पावो क्रिस्टेटस, तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना। मोर का वैज्ञानिक नाम होता है पावो क्रिस्टेटस। दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि मोर अपना राष्ट्र पक्षी है, तो इसका वैज्ञानिक नाम एग्जामों में पूछा जा सकता है, तो थोड़ा इसको याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैनिस फैमिलियर्स किसका वैज्ञानिक नाम है? कैनिस फैमिलियर्स किसका वैज्ञानिक नाम है? तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी हाथी, ऑप्शन सी घोड़ा या ऑप्शन डी कुत्ता। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों, अगर आपने चुना ऑप्शन डी कुत्ता, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। कैनिस फैमिलियर्स कुत्ते का ही वैज्ञानिक नाम होता है। तो दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघ का वैज्ञानिक नाम है। बाघ का वैज्ञानिक नाम है। तो option A Oryctolagus cuniculus, option B Sus, option C Panthera leo और ऑप्शन डी पैंथेरा टाइग्रिस। तो बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों, आपने चुना ऑप्शन डी, तो बिल्कुल सही आंसर चुना है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, इसको आप आसानी से याद रख सकते हो। आप देखिए, पैंथेरा के बाद में आ रहा है टाइग्रिस, तो टाइगर यानी क्या होता है? बाघ। अब इसमें ऑप्शन में ये पैंथेरा लियो भी है, लेकिन ये पैंथेरा लियो, तो लियो से क्या होता है? लॉयन, ये लॉयन का नाम है। ठीक है दोस्तों, तो आप बाघ को याद रख सकते हो टाइग्रिस से, यानी कि टाइगर। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम है।
गंगा डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम है। तो आपके ऑप्शन है option A Capra aegagrus hircus, option B Pavo cristatus, option C Platanista gangetica, option D है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों क्या होगा इसका सही आंसर? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना। गंगा डॉल्फिन का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो होता है प्लाटिनिस्टा गंगेटिका। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो आपके ऑप्शन है A option A Homo crass, option B Homo sapiens, option C Capra hittmus या ऑप्शन डी सर्पेंटेस। तो बताइए दोस्तों मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी होमोसेपियंस तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस होता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोस इंडिकस किसका वैज्ञानिक नाम है? बोस इंडिकस किसका वैज्ञानिक नाम है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है गाय, ऑप्शन बी है हाथी, ऑप्शन सी है घोड़ा, ऑप्शन डी है कुत्ता। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या है? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए गाय तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। गाय का नाम होता है बोस इंडिकस। दोस्तों इसे भी आप याद रखिएगा, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैंस का वैज्ञानिक नाम है। भैंस का वैज्ञानिक नाम है तो ऑप्शन ए है होमोक्रेस, ऑप्शन बी है बुबालस बुबालिस, ऑप्शन सी है कैप्टा हिटमस, ऑप्शन डी है सरपेंटेस। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी बुबालस बुबालिस तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। भैंस का वैज्ञानिक नाम होता है बुबालस बुबालिस। दोस्तों आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, जैसे भैंस को अपन इंग्लिश में बफेलो बोलते हैं तो बफेलो में भी वह आता है और यहाँ पे भी बू बू आ रहा है, तो इस चीज़ से आप इसको याद रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बकरी का वैज्ञानिक नाम क्या है? बकरी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आपके ऑप्शन है option A Capra aegagrus hircus, option B है पावो क्रिस्टेटस, ऑप्शन सी है इक्वस कैबलस या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना option A Capra aegagrus hircus तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। दोस्तों बकरी का वैज्ञानिक नाम होता है कैप्रा एगाग्रस हिरकस। ठीक है दोस्तों, इसको इसका दूसरा नाम भी है कैप्टा हिटमस भी बोलते हैं इसको, वो अलग अलग स्पीसीज की बकरी होती हैं उस हिसाब से है। ठीक है दोस्तों, जो बेस जो बेसिक बकरी है नॉर्मल जो अपन बोलते हैं बकरी, उसका नाम यही होगा कैप्रा एगाग्रस हिरकस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोस प्रीमिजीनियस किसका वैज्ञानिक नाम है? बोस प्रीमिजीनियस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए शेर का, ऑप्शन बी गधा का, ऑप्शन सी बैल का या ऑप्शन डी हाथी का। तो बताइए दोस्तों, बोस प्रोमिजीनियस प्रीमिजीनियस किसका नाम है? तो दोस्तों, अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपका बिल्कुल सही आंसर चुना है। बोस प्रोमिजीनियस बैल का वैज्ञानिक नाम होता है। तो दोस्तों, आप इसको कैसे याद रखोगे? जैसे गाय का होता है बोस इंडिकस, तो गाय का ही मेल वर्जन होता है बैल, तो उसका हो जाएगा बोस प्रोमिजीनियस। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से इसको याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक का वैज्ञानिक नाम है। तो आपके ऑप्शन है option A Rana tigrina, option B Pavo cristatus, option C Equus caballus, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो दोस्तों, अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। मेढक का वैज्ञानिक नाम होता है राना टिग्रीना। ठीक है दोस्तों, इसे आप इसे भी याद रखना, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट का वैज्ञानिक नाम है। ऑप्शन ए है होमोक्रेस, ऑप्शन बी है बुबालस बुबालिस, ऑप्शन सी है कैप्टा हिटमस, ऑप्शन डी है कैमेलस डोमेटेरियस। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों, अगर आपने चुना ऑप्शन डी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। ऊंट का वैज्ञानिक नाम होता है कैमेलस डोमेटेरियस। तो दोस्तों आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं। कैमेलस, ये आप देख सकते हैं इसमें लिख रहा है कैमेलस, और ऊंट को भी इंग्लिश में अपने बोलते हैं कैमल, तो इससे ये आसानी से रिलेट हो रहा है। ठीक है दोस्तों, इसको भी आप याद रखिएगा, ये पिछले साल लैब असिस्टेंट 2018 में ये पूछा गया था क्वेश्चन। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेलिस डोमेस्टिका किसका वैज्ञानिक नाम है? फेलिस डोमेस्टिका किसका वैज्ञानिक नाम है? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए गाय का, ऑप्शन बी हाथी का, ऑप्शन सी बिल्ली का या ऑप्शन डी कुत्ते का। तो बताइए दोस्तों, फेलिस डोमेस्टिका किसका वैज्ञानिक नाम है? तो दोस्तों, अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना। फेलिस डोमेस्टिका बिल्ली का वैज्ञानिक नाम होता है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सस किसका वैज्ञानिक नाम है? सस किसका वैज्ञानिक नाम है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए गधे का, ऑप्शन बी सांप का, ऑप्शन सी सुअर का या ऑप्शन डी लोमड़ी का। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना। सस जो है वो सुअर का वैज्ञानिक नाम होता है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जामों में पूछा गया है, तो बताइए। आपके ऑप्शन है, option A Elephas maximus indicus, option B है Bubalus bubalis, option C Capra hyematus, option D Camelus dromedarius. तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना option A Elephas maximus indicus तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना। भारतीय हाथी का नाम होता है एलिपस मैक्सिमस इंडिकस। तो दोस्तों आप इसको याद भी आसानी से रख सकते हैं। एलिफेंट को अपन इंग्लिश में कहते हैं, वो हाथी को अपन एलिफेंट कहते हैं इंग्लिश में, और इसका भी पहला वर्ड है एलिपस, तो इस चीज़ से आप इसको रिलेट करके याद रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और वैसे भी आप ऑप्शन में देख सकते हैं कि बुबालस बुबालिस है जो कि भैंस का नाम होता है, कैमलस डोमेटेरियस है ये ऊँट का होता है, और कैप्टाइटमस बकरी का होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिंकारा का वैज्ञानिक नाम है। दोस्तों <clears throat> चिंकारा जो कि राजस्थान का राज्य राज्य पशु था, इसका वैज्ञानिक नाम पूछा गया है। तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए गर्स Ursidae, option B Canis lupus, option C Gazella bennettii, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी गजेला बेनेटी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। चिंकारा का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? गजेला बेनेटी। तो चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू मक्खी का वैज्ञानिक नाम है। तो आपके ऑप्शन है, option A Homo crass, option B Bubalus bubalis, option C Capra hyematus, या ऑप्शन डी है मस्का डोमेस्टिका। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन डी मस्का डोमेस्टिका तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। मक्खी का जो वैज्ञानिक नाम है वो मस्का डोमेस्टिका होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओरिक्टोलेगस कुनिकुलस किसका वैज्ञानिक नाम है? ओरिक्टोलेगस कुनिकुलस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए मोर का, ऑप्शन बी हाथी का, ऑप्शन सी खरगोश का, ऑप्शन डी है तितली का। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। ओरिक्टोलेगस कुनिकुलस खरगोश का वैज्ञानिक नाम होता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, घोड़े का वैज्ञानिक नाम है। घोड़े का वैज्ञानिक नाम है। तो आपके ऑप्शन है option A Rana tigrina, option B Pavo cristatus, option C Equus caballus और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना। घोड़े का जो वैज्ञानिक नाम है वो होता है इक्वस कैबेलस। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैंथेरा लियो किसका वैज्ञानिक नाम है? तो आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए शेर का, ऑप्शन बी बाघ का, ऑप्शन सी बैल का, ऑप्शन डी हाथी का। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना है ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। पैंथेरा लियो शेर का वैज्ञानिक नाम होता है। आप इसको आसानी से याद भी कर सकते हैं। देखिए इसमें पैंथेरा के बाद लियो है और शेर को भी अपन इंग्लिश में लॉयन बोलते हैं, तो इस चीज़ से आप इसको रिलेट करके याद कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आपके ऑप्शन है, option A Rana tigrina, option B Pavo cristatus, option C Equus caballus और ऑप्शन डी है इक्वस एसिनस। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन डी इक्वस एसिनस तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। गधे का वैज्ञानिक नाम होता है इक्वस एसिनस और घोड़े का होता है इक्वस कैबेलस। इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूसेवर्स ड्यूबोसिली किसका वैज्ञानिक नाम है? रूसेवर्स ड्यूबोसिली किसका वैज्ञानिक नाम है? ऑप्शन ए है भेड़ का, ऑप्शन बी है बारहसिंगा का, ऑप्शन सी है कछुए का, ऑप्शन डी है भालू का। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी बारहसिंगा तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। रूसेवर्स डोबोसिली बारहसिंगा का वैज्ञानिक नाम होता है। ठीक है दोस्तों, आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील गाय का वैज्ञानिक नाम है। तो नील गाय तो दोस्तों आपने काफ़ी देखी होंगी, तो आप इसका वैज्ञानिक नाम बताइए। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है होमोक्रेस, ऑप्शन बी है बॉसलेफस ट्रैगोकैमलस, ऑप्शन सी है कैप्टाहिटमस और ऑप्शन डी है बोस इंडिकस। तो बताइए दोस्तों नील गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है?
तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना। नील गाय का वैज्ञानिक नाम होता है बॉसलेफस ट्रैगोकैमलस। जी हाँ दोस्तों, और बॉस इंडिकस होता है अपनी गाय का नाम। ठीक है दोस्तों, तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़िया का वैज्ञानिक नाम है। आपके ऑप्शन हैं option A Canis lupus, option B Canis familiaris, option C Equus caballus, option D है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए कैनिस लूपस तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। भेड़िए का वैज्ञानिक नाम होता है कैनिस लूपस, और कैनिस फैमिलियर्स आप जानते ही हैं किसका नाम होता है, कुत्ते का नाम। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तोता का वैज्ञानिक नाम है। तो आपके ऑप्शन है option A Rhopalocera, option B Psittaciformis, option C Ursidae, option D है अलेक्जेंडर पैराकीट। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी सिटासीफॉर्मिस तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। तोते का वैज्ञानिक नाम होता है सिटासीफॉर्मिस। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये अलेक्जेंडर पैराकीट है, ये भी एक एक तोते का नाम होता है। ये हीरामन तोता होता है जो कि राजस्थान के माउंट आबू में पाया जाता है। ये मनुष्य भाषा बोलने वाला तोता होता है, इसलिए इसका वैज्ञानिक नाम भी कुछ अलग है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें कंफ्यूज ना हुए आप। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भालू का वैज्ञानिक नाम है। आपके ऑप्शन है option A Ursidae, option B Bubalus bubalis, option C Capta hittmax, option D Serpentes. तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए अर्सिडाई तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। भालू का वैज्ञानिक नाम होता है अर्सिडाई। ठीक है दोस्तों, तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्पेंटेस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है गधे का, ऑप्शन बी है सांप का, ऑप्शन सी है सुअर का, ऑप्शन डी है लोमड़ी का। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। दोस्तों सांप का नाम होता है सरपेंटेस। आप इसको याद भी रख सकते हैं, सर्प सांप सर्प सांप, आसानी से याद हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गा का वैज्ञानिक नाम है। तो आपके ऑप्शन है, option A Ursidae, option B Gallus gallus domesticus, option C Sus और ऑप्शन डी है मस्का डोमेस्टिका। तो दोस्तों बताइए सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना option B Gallus gallus domesticus तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। आप जानते हैं दोस्तों अर्सिडाई अभी आपने पढ़ा था भालू का नाम होता है, सस होता है सुअर का, मस्का डोमेस्टिका मक्खी का नाम होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा अपना, गैलस गैलस डोमेस्टिकस। तो चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कछुआ का वैज्ञानिक नाम है। आपके ऑप्शन है, option A Rhopalocera, option B Psittaciformis, option C Ursidae और ऑप्शन डी है टेस्टू टेस्टुडेंस। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन डी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। कछुए का वैज्ञानिक नाम होता है टेस्टुडेंस। ठीक है दोस्तों, तो इसका आप याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोपलसेरा किसका वैज्ञानिक नाम है? रोपलसेरा किसका वैज्ञानिक नाम है? तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए भेड़ का, ऑप्शन बी तितली का, ऑप्शन सी कछुआ का और ऑप्शन डी है भालू का। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना। रोपलसेरा तितली का वैज्ञानिक नाम होता है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये थे हमारे जंतुओं के वैज्ञानिक नामों से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दोस्तों आप इन क्वेश्चंस को एक दो बार रिपीट ज़रूर कर लीजिएगा ताकि ये आपको बिल्कुल याद हो जाएंगे। और दोस्तों आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम फल, सब्जी और वनस्पतियों के वैज्ञानिक नामों को कवर करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।